हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा सात का गणित का वार्षिक परीक्षा का पेपर देखेंगे। इसमें पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। ए भागे एक का मान क्या होगा? तो ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए। चार तीन दो एक का औसत क्या होगा? इसमें दस हो जाएगा। दो एक्स प्लस तीन बराबर तीन में हल होगा जीरो हो जाएगा। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है एक सौ अस्सी अंश। संपूरक कोणों का मान होता है कितना? एक सौ अस्सी अंश। आयत की समूह भुजाएं बराबर होती हैं। वर्ग की सभी भुजाएं बराबर लंबाई की होती हैं। वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है? समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आमने सामने की भुजाएं एक प्रकार से आयत मतलब लंबाई गुणे क्या हो क्या होगा? दो गुणे लंबाई प्लस चौड़ाई हो जाएगा। नहीं, इसमें लंबाई गुणे चौड़ाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लंबाई गुणे चौड़ाई। माध्य बराबर क्या होता है उसका फॉर्मूला लिखना है यहाँ पे। सही जोड़ी बनाइए। वर्ग का परिमाप चार गुणा भुजा, इसका हल कितना आएगा? एक बटे चार, इसमें तीन एक्स स्क्वायर और इसका पंद्रह परसेंट सैंतीस दशमलव पाँच, और लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य हो जाएगा। प्रश्नों में सत्य सत्य बताना है, तो पहला हमारा सही है, दूसरा गलत है, तीसरा सही है, चौथा सही है और पांचवा सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक शब्द में उत्तर। m बराबर दो पर m माइनस दो का हल ज्ञात करना है तो जीरो हो जाएगा। इसमें लाभ बटे हानि के प्रस्तुत सूत्र को लिखना है। और ये तीसरा देख लेंगे, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य सौ है, विक्रय मूल्य एक सौ पचास, तो लाभ कितना होगा ये निकालना है। इसमें ए की पावर दस आएगा और व्युत्क्रम को परिभाषित करना है इसमें। छठवां क्वेश्चन है गुणनफल ज्ञात करना है इसका और इसमें भागफल निकालना है। आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई और चौड़ाई ये दी गई है। परिमेय संख्या की परिभाषा उदाहरण सहित बताना है। प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य निकालना है। इसमें बहुलक ज्ञात करना है, इसका क्या निकालना है? बहुलक। ये संख्याएं दी गई हैं। समीकरण को हल करना है, ये समीकरण हल करना है। दसवां क्वेश्चन देख लेंगे, ये है अथवा का ये संपूरक तथा पूरक योगों की परिभाषा लिखना है। ग्यारहवां वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी भुजा की माप चालीस सेंटीमीटर है और अथवा में आयत की लंबाई ज्ञात करना है, इसमें आयत का क्षेत्रफल डेढ़ सौ वर्ग मीटर तथा चौड़ाई दस मीटर है। इसमें जोड़ना है, इसमें घटाना है, संख्या ज्ञात करनी है इसमें। और ये चौदहवें क्वेश्चन में माध्य, परिसर और बहुलक ज्ञात करना है। अगला प्रश्न ये देख लेंगे, पंद्रहवा, ये सोलहवां, सत्रहवां है हमारा।
अठारहवां, उन्नीसवां, बीसवां और ये लास्ट इक्कीसवां क्वेश्चन देख लेंगे।